एसी परिपथ में व्यय शक्ति का निर्धारण, एसी यानी कि प्रत्यावर्ती परिपथ में जो शक्ति व्यय होती है उसका निर्धारण करना है। तो यहाँ पर एसी परिपथ में व्यय शक्ति, तो ध्यान दीजिए दिया गया कि किसी एसी परिपथ यानी कि किसी प्रत्यावर्ती परिपथ में व्यय वैद्युत ऊर्जा की दर को व्यय शक्ति कहते हैं। यानी कि किसी भी प्रत्यावर्ती परिपथ में जो ऊर्जा व्यय होती है उस ऊर्जा के व्यय होने की दर को व्यय शक्ति कहते हैं। तो वही लिखा गया है कि किसी एसी परिपथ में व्यय वैद्युत ऊर्जा की दर को व्यय शक्ति कहते हैं। तो यहाँ लिखा गया है कि माना किसी एसी परिपथ में, तो एसी परिपथ में जब हम लोग वोल्टेज लिखेंगे तो इसका सूत्र होता है V बराबर V zero sine omega T plus phi, ये वोल्टेज हो जाएगा। और जब धारा लिखेंगे तो धारा का सूत्र होता है I zero sine omega T, इतना हो जाएगा। यहाँ पर इसको हम लोग मान लेंगे समीकरण एक और इसको मान लेंगे समीकरण नंबर दो, इतना हो जाएगा। इसके बाद लिखा गया यहाँ पे कि अतः परिपथ में व्यय शक्ति, तो शक्ति का सूत्र यानी कि P बराबर होता है V इंटू आई, तो P यहाँ पर व्यय शक्ति है, V voltage और I धारा, तो V और I के मान अब हम लोग समीकरण एक और दो से रखेंगे। तो भी यहाँ पे लिखा जाएगा समीकरण एक व दो से, इतना हो जाएगा। तो यहाँ पर V और I के मान रखे जाएंगे, तो ये हो जाएगा P बराबर V का मान लिखेंगे V zero sine omega T plus phi, ये V का मान हो जाएगा। फिर इंटू I का मान लिखेंगे तो I zero sine omega T, इतना हो जाएगा। इसके बाद अब इसको लिखेंगे P बराबर, तो यहाँ पर ये हो जाएगा V zero into में दिया गया है I zero, इतना हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पे लिखा गया ओमेगा टी प्लस फाई, तो इसकी जगह पे हम लोग अब सूत्र लगाएंगे। तो ध्यान दीजिए सूत्र क्या होता है, सूत्र ये होता है साइन ए प्लस बी बराबर होता है साइन ए कॉस बी और plus cos A sine B. तो ये सूत्र होता है इतना साइन ए प्लस बी का। साइन ए प्लस बी बराबर होता है sine A cos B plus cos A sine B. तो ये त्रिकोणमिति का सूत्र है, यही सूत्र यहाँ पर प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर हमने सूत्र में लिखा है ए प्लस बी और यहाँ पर दिया गया है ए की जगह पे ओमेगा टी और प्लस बी की जगह पे है फाई, तो ये साइन ए प्लस बी बन जाएगा। इसको जब सूत्र के रूप में लिखेंगे तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, पहले लिखा गया साइन ए, तो ये हो जाएगा साइन ए की जगह पे इसमें दिया गया ओमेगा टी, तो यहाँ पे लिख देंगे ओमेगा टी। फिर इंटू में दिया गया था कॉस बी, तो अब यहाँ पे लिखा जाएगा कॉस और इसमें बी की जगह पे दिया गया है फाई, तो ये हो जाएगा कॉस फाई। इसके बाद फिर होता है प्लस, फिर लिखा गया है कॉस ए, तो अब की बार यहाँ पर हो जाएगा कॉस और ए की जगह पे लिखा गया है ओमेगा टी, इंटू में है फिर साइन बी, तो अब यहाँ पे हो जाएगा साइन और बी का मान यहाँ पर लिखेंगे फाई, इतना हो जाएगा। इसके बाद ये बाहर लिखा गया था साइन ओमेगा टी, ये इतना हो जाएगा। अब इसके बाद इसको लिखा जाएगा फिर P बराबर V zero I zero इतना हो जाएगा। यहाँ पर साइन ओमेगा टी का इसमें गुणा करेंगे, तो जब इसमें गुणा कर दिया जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा साइन स्क्वायर, देखिए यहाँ पे साइन ओमेगा टी, यहाँ भी साइन ओमेगा टी, तो ये बन जाएगा sine square omega t into cos phi यहाँ पर आ जाएगा। फिर प्लस इसमें जब यहाँ पर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा sine omega t into cos omega t और फिर इंटू हो जाएगा साइन फाई, तो ये इतना बन जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर त्रिकोणमिति का एक सूत्र बनाना है आपको, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए सूत्र ये होता है साइन टू ए बराबर होता है two sine A into cos A, ये सूत्र होता है साइन टू ए बराबर two sine A into cos A. तो इस सूत्र को बनाना है तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इधर दिया गया two sine A into cos A, तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए आगे दो दिया गया है साइन ए कॉस ए, यहाँ पर आपका साइन ए के रूप में बन जाएगा और ये कॉस ए के रूप में इसमें दो नहीं दिया गया, तो आगे आपको यहाँ पे दो से गुणा करना है और दो से भाग कर देना है। तो अब यही सूत्र हो जाएगा P बराबर वी ज़ीरो आई ज़ीरो, यहाँ पे लिखेंगे sine square omega t into cos phi, फिर प्लस ये हो जाएगा वन बाई टू। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर बन गया ये two sine A cos A, तो टू साइन ए और कॉस ए के अनुसार जब लिखेंगे तो यहाँ पर दिया गया साइन टू ए, तो यहाँ पर बन जाएगा अब साइन टू ए की जगह पे इसमें हो जाएगा ओमेगा टी, तो ये इतना हो जाएगा और इंटू में हो जाएगा साइन फाई, तो ये इतना आ जाएगा। इसके बाद लिखा गया प्रत्येक चक्र यानी कि प्रत्येक साइकिल हो तो, तो ध्यान रखना है प्रत्येक चक्र के लिए जो शक्ति होती है इसको लिखते हैं पी बार से और इसको बोलते हैं औसत व्यय शक्ति। यहाँ पे लिखेंगे औसत व्यय शक्ति, इतना हो जाएगा। तो प्रत्येक चक्र के लिए जो शक्ति है उसे बोलते हैं औसत व्यय शक्ति, तो ये हो जाएगा पी बार, इसको लिखते हैं पी बार से। इसके अलावा तथा जो साइन स्क्वायर ओमेगा टी होता है उसका मान एक चक्र के लिए होता है वन बाई टू, और इसके अलावा जो आपका साइन टू ओमेगा टी है, इसका मान प्रत्येक चक्र के लिए होता है शून्य। तो यहाँ पर आपको ये तीनों पॉइंट याद रखने हैं कि प्रत्येक चक्र के लिए P बराबर होता है P बार यानी कि औसत व्यय शक्ति, और साइन स्क्वायर ओमेगा टी बराबर होता है एक बटे दो, और साइन टू ओमेगा टी बराबर होता है ज़ीरो। तो अब ये तीनों मान यहाँ पर जब हम लोग रखेंगे तो P की जगह पे हो जाएगा P बार, तो ये बन जाएगा P बार बराबर, इसके बाद हो जाएगा V zero I zero. अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर लिखा है साइन स्क्वायर ओमेगा टी, और साइन स्क्वायर ओमेगा टी का मान होता है वन बाई टू, इसकी जगह पे हो जाएगा, फिर दिया गया है कॉस फाई इतना हो जाएगा, फिर प्लस वन बाई टू, इसके बाद साइन टू ओमेगा टी, इसका मान होता है ज़ीरो। तो यहाँ पर जब ज़ीरो लिखेंगे और ज़ीरो का गुणा हम लोग अब किसमें करेंगे, साइन फाई में, तो ये हो जाएगा पी बार बराबर V zero I zero one by two cos phi और प्लस में हो जाएगा ज़ीरो। ज़ीरो का गुणा इन सभी संख्याओं में करेंगे तो उसका मान ज़ीरो हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर लिखेंगे पी बार बराबर वी ज़ीरो आई ज़ीरो, आगे हो जाएगा आपका कॉस फाई और यहाँ पर आगे वन बाई टू इतना हो जाएगा। तो ये औसत व्यय शक्ति का मान ज्ञात हो जाएगा। इसके अलावा अब आगे ध्यान दीजिए, यहाँ पर यहाँ पर जो एक बट्टे दो आया है इसको हम लोग लिखेंगे पी बार बराबर वन बाई टू की जगह पे वी ज़ीरो आई ज़ीरो ये दिया गया आपका। यहाँ पे जो दो लिखा गया इसको हम लोग दो अलग अलग भागों में यानी कि इसको लिख सकते हैं रूट टू और बट्टे रूट टू, क्योंकि रूट टू और रूट टू का गुणा होता है टू। तो वन बाई टू को जो लिखा गया था वहाँ पर उसकी जगह पे लिख दिया गया one by root two, one by root two. जब गुणा करेंगे इसका तो वन बाई टू आ जाएगा। बाकी यहाँ पर दिया गया था वी ज़ीरो आई ज़ीरो और इंटू में आगे हो जाएगा कॉस फाई। और इसके पहले आपको वीडियो में बताया गया था यहाँ पर कि वी आर एम एस यानी कि वोल्टेज का वर्ग माध्य मूल मान, और इसका मान होता था वी ज़ीरो बट्टे रूट टू। इसके अलावा धारा का वर्ग माध्य मूल बताया गया था, वहाँ पर था आई ज़ीरो बट्टे रूट टू। तो ये मान आपको पहले बताए गए हैं। तो यहाँ पर अब वही प्रयोग करना है, तो ये बन जाएगा पी बार बराबर यहाँ पर वी ज़ीरो बट्टे रूट टू, इसकी जगह पे हम लोग लिखेंगे वी आर एम एस इतना हो जाएगा, फिर इंटू आई ज़ीरो बटे रूट टू इसकी जगह पे हो जाएगा आई आर एम एस और फिर इंटू में हो जाएगा कॉस फाई। तो ये एसी परिपथ में व्यय शक्ति का सूत्र हो जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा।